नमस्कार। आज का विषय है कि वास्तु के अनुसार घर में मंदिर का निर्माण किस प्रकार करें। घर में सुख शांति एवं समृद्धि के लिए सही दिशा में मंदिर होना अत्यंत आवश्यक है। सही दिशा में मंदिर होने से घर में सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। तो घर में मंदिर अवश्य होना चाहिए और सही दिशा में होना चाहिए। तो आइए जानते हैं कि वास्तु के अनुसार मंदिर का स्थान और मंदिर में देवताओं के स्थापना के क्या नियम हैं। वास्तु के अनुसार मंदिर का स्थान ईशान कोण यानी पूर्व और उत्तर दिशा के मध्य होना चाहिए। ईशान कोण में साक्षात ईश्वर का वास होता है और इस दिशा के ऊपर देवगुरु बृहस्पति का अधिकार है। ईशान कोण में जगह नहीं होने पर पूर्व और उत्तर दिशा में भी मंदिर का निर्माण कर सकते हैं। घर के दक्षिण दिशा में मंदिर नहीं बनाएं। मंदिर का मुख पश्चिम दिशा की ओर शुभ माना गया है, ताकि पूजन करते वक्त आपका मुख पूर्व दिशा की ओर हो। पूर्व और उत्तर दिशा की ओर मुंह करके पूजन करना शुभ माना गया है। दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके पूजन नहीं करें, क्योंकि दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके पितरों का आराधना किया जाता है। मंदिर में भगवान का स्थान ऊंचा होना चाहिए। ऊंचाई इतनी हो कि आप जब पूजन करने बैठें तो भगवान आपके हृदय के सामने विराजमान हो। फर्श को आप ऊंचा नहीं करें। सीढ़ियों के नीचे मंदिर का निर्माण नहीं करना चाहिए। मंदिर के बगल में या मंदिर के ऊपर शौचालय का निर्माण नहीं करें, या कहें कि शौचालय के नीचे या शौचालय के बगल में मंदिर नहीं बनाएं। शयन कक्ष यानी बेडरूम में भी मंदिर नहीं बनाना चाहिए। जगह के अभाव में अगर आप बेडरूम में मंदिर बनाते हैं तो दो बातों का अवश्य ख्याल रखें। एक तो पैर के सामने मंदिर नहीं हो और दूसरा रात्रि में मंदिर में पर्दा अवश्य लगाएं। घर में मार्बल और लकड़ी का मंदिर बनाया जाता है, लेकिन इसमें ज़्यादा शुभ लकड़ी का मंदिर माना जाता है। मंदिर में देवताओं की स्थापना एक दूसरे के ऊपर यानी ऊपर नीचे देवताओं को नहीं बैठाएं, यानी भगवान के ऊपर तख्ती लगा करके ऊपर किसी और तस्वीर को नहीं लगाएं। मंदिर में देवताओं के साथ पितरों का फोटो नहीं लगाएं। पितरों का स्थान अलग बनाएं। शास्त्र के अनुसार घर के मंदिर में दो शिवलिंग, तीन गणेश, दो शालिग्राम और दो शंख नहीं रखना चाहिए। वास्तु के अनुसार मंदिर से जुड़ी सभी बातों को बताने का प्रयास किया। आपको समझने में कहीं भी कोई परेशानी हो तो आप व्हाट्सएप नंबर या कमेंट बॉक्स में आप अपने प्रश्न को रख सकते हैं। मैं यथासंभव समयानुसार आपके प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करूंगा। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।